नमस्कार दोस्तों, करंट अफेयर और रोचक जानकारी चैनल Online guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको Daily Current Affairs से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर संपूर्ण व्याख्या सहित वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करवाए जाने का प्रयास किया जा रहा है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलती रहे। देश और दुनिया की महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहने के लिए आज अपन चर्चा करते हैं आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर की। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर की। कोणार्क मंदिर को सोलराइज करने के लिए भारत सरकार के द्वारा योजना शुरू की गई है। ओडिशा में कोणार्क सूर्य मंदिर और कोणार्क शहर के सौरकरण के उद्देश्य से भारत सरकार ने एक नई योजना शुरू की है। योजना का मुख्य उद्देश्य ओडिशा के कोणार्क के ऐतिहासिक सूर्य मंदिर को सूर्य नगरी के रूप में विकसित करना है। योजना के अनुसार भारत सरकार के द्वारा 10 मेगावाट ग्रिड से जुड़े सौर परियोजना और अन्य कई सौर ऑफ ग्रिड अनुप्रयोगों की स्थापना करेगा। भारत सरकार के द्वारा 100% केंद्रीय वित्तीय सहायता सीएफए सहायता प्रदान करेगी, जो लगभग 25 करोड़ रुपए के लगभग है। कोणार्क सूर्य मंदिर कोणार्क सूर्य मंदिर एक विश्व धरोहर स्मारक है जिसका निर्माण 13वीं शताब्दी में राजा नरसिम्हा देव प्रथम ने करवाया था। कोणार्क सूर्य मंदिर रथ के आकार में डिजाइन किया गया था। इसे उन्नीस सौ चौरासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर घोषित किया गया था। इस मंदिर को काला पैगोडा भी कहा जाता है। ओडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री नवीन पटनायक है और ओडिशा के जो वर्तमान राज्यपाल है वह गणेशी लाल है। नवीन एवं नवीकरण ऊर्जा राज्य मंत्री राजकुमार सिंह है। अगली खबर है, सविता कुमारी अंकित सिसोदिया को नाडा ने निलंबित कर दिया है। एंटी डोपिंग नियमों का उल्लंघन करने के दोषी पाए जाने के बाद national anti doping agency NADA ने दो भारतीय पावर लिफ्टर सविता कुमारी और अंकित सिसोदिया को निलंबित कर दिया है। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी नाडा नाडा के वर्तमान जो सीईओ है वह नवीन अग्रवाल है। नाडा की स्थापना 24 नवंबर 2005 को हुई थी। नाडा का जो मुख्यालय है वह नई दिल्ली में है। अगली खबर, जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 22 मई को मनाया जाता है। 22 मई का दिन दुनिया भर में जैव विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया गया था। जैव विविधता के खतरे में डालने वाले खतरों से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाने के लिए 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। जैव विविधता दिवस 2020 का जो विषय है वह हमारे संसाधन समाधान प्रकृति में, our solution are in nature.
अगली खबर, ट्रंप ने अगले तीन दिनों में अमेरिकी ध्वज को आधे फहराए जाने का आदेश दिया है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आदेश दिया है कि अगले तीन दिनों में कोविड नाइन्टीन से मरने वालों की संख्या पंचानवे हज़ार से अधिक होने के कारण अमेरिकी ध्वज आधा फहराया जाएगा। कोरोना वायरस से मरने वाले अमेरिकियों की याद में अगले तीन दिनों में सभी संघीय भवनों और राष्ट्रीय स्मारकों में आधे झंडे फहराए जाएंगे। अमेरिकी सेना में उन लोगों के सम्मान में हर साल 25 मई को मनाए जाने वाले मेमोरियल डे पर आधे झंडे फहराए जाते रहेंगे। अमेरिकी ध्वज पर धारियां मूल तेरह उपनिवेशों का प्रतिनिधित्व करती है तो सितारे संघ के 50 राज्यों का प्रतिनिधित्व करते हैं। अगली खबर छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ राजीव गांधी किसान न्याय योजना लागू कर रहा है। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि के अवसर पर छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना शुरू की है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य कोरोना वायरस महामारी के दौरान राज्य में ग्रामीण अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहित करना है। छत्तीसगढ़ का गठन एक नवंबर 2000 को हुआ था। छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है वह रायपुर है और छत्तीसगढ़ के राज्यपाल अनुसुईया उइके और छत्तीसगढ़ के जो वर्तमान मुख्यमंत्री है वह भूपेश बघेल है, कांग्रेस पार्टी से संबंध रखते हैं। आरबीआई ने रेपो रेट में 40 बीपीएस की कटौती कर चार प्रतिशत किया है। भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो दर में 40 आधार अंकों की कटौती कर 4.4 प्रतिशत से 4 प्रतिशत कर दिया गया है। भारतीय रिजर्व बैंक भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर अध्यक्ष शशिकांत दास है। बैंक की जो मौजूदा दर है वह चार पॉइंट चालीस प्रतिशत है और आरबीआई का जो मुख्यालय है वह मुंबई में है। स्थापना एक अप्रैल 1935 को हुई थी। एनटीपीसी और ओएनजीसी ने संयुक्त उद्यम स्थापित करने के लिए समझौता किया है। एनटीपीसी लिमिटेड और oil and natural gas corporation limited के द्वारा नवीकरणीय ऊर्जा व्यवसाय के लिए एक संयुक्त उद्यम कंपनी स्थापित करने के लिए समझौता ज्ञापन एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए। ये साझेदारी दोनों कंपनियों को नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में अपनी छाप छोड़ने में सक्षम बनाएगी। एनटीपीसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक गुरदीप सिंह है, तो तेल और प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड ओएनजीसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक शशि शंकर है। ये थे आज के करंट अफेयर से जुड़े हुए महत्वपूर्ण बिंदु। अब चर्चा करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर। आज का महत्वपूर्ण प्रश्न है, दीदी वाहन सेवा किस राज्य में शुरू की गई है? तो दीदी वाहन सेवा मध्य प्रदेश राज्य में शुरू की गई है।
दीदी वाहन सेवा ग्रामीण महिलाओं के प्रसव को सुरक्षित करने के लिए शुरू की गई है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के जो वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन। मध्य प्रदेश के द्वारा हाल ही में जो योजनाएं लॉन्च की गई है उनमें से महिलाओं के लिए जीवन शक्ति योजना मध्य प्रदेश राज्य में लागू की गई है। प्रवासी मजदूरों के लिए चरण पादुका योजना मध्य प्रदेश में आरंभ हुई है। इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने के लिए शुरू की गई जीवन अमृत योजना भी मध्य प्रदेश में ही शुरू हुई है और एफआईआर आपके द्वार योजना हाल ही में मध्य प्रदेश में प्रारंभ की गई है। अगला प्रश्न है, संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो संवाद और विकास के लिए सांस्कृतिक विविधता दिव-, विश्व दिवस 21 मई को मनाया जाता है। इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण फैक्ट, यूनेस्को के महानिदेशक आंड्रे अजोले है। 21 मई को आतंकवाद विरोध दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो 21 मई को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि भी है। अगला प्रश्न, भारतीय रेलवे ने कितने हॉर्स पावर वाला वेग 12 इंजन सफलतापूर्वक चलाया है? भारतीय रेलवे ने 12,000 हॉर्स पावर वाला वेग 12 इंजन सफलतापूर्वक चलाया है। इसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य, इस इंजन का निर्माण बिहार के Madhepura electronic electric loco factory के द्वारा किया गया है। वर्तमान में केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल है। अगला प्रश्न है, लता मंगेशकर ने आत्मनिर्भर भारत के लिए कौन सा गाना गाया है? तो लता मंगेशकर ने आत्मनिर्भर भारत के लिए जयतु भारतम नामक गाना गाया है। लता मंगेशकर ने यह गाना भारत के लोगों और भारत के प्रधानमंत्री को समर्पित किया है। तो ये इस जो गाना है उसके, उसको लिखा गया है प्रसून जोशी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न, किस देश ने ओडिशा और पश्चिम बंगाल से टकराने वाले चक्रवात का नाम अम्फान रखा है? तो थाईलैंड के द्वारा अम्फान नाम रखा गया है। ओडिशा और पश्चिम बंगाल से टकराने वाले चक्रवात का अम्फान नाम थाईलैंड ने दिया है। इस चक्रवात का अम्फान थाईलैंड ने 16 साल पहले नाम रख दिया था। वर्ष 2004 से चक्रवाती तूफानों को नाम देने की जो व्यवस्था या परंपरा वह प्रारंभ हुई थी। ये चक्रवात 1999 के ओडिशा के चक्रवात के बाद बंगाल की खाड़ी में आने वाला पहला उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल चक्रवात है। थाईलैंड के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य, थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक है। थाईलैंड की मुद्रा थाई भात है और थाईलैंड के जो प्रधानमंत्री है प्रयुत चानोचा। अगला प्रश्न, हाल ही आई गाइडलाइन के अनुसार आरोग्य सेतु ऐप के डेटा को कितने दिनों तक सुरक्षित रखा जा सकता है? तो आरोग्य सेतु ऐप के जो डेटा है वह 180 दिनों के लिए सुरक्षित रखा जा सकता है। जो अपने मोबाइल पर आरोग्य सेतु ऐप यूज़ करते हैं उसका डेटा सरकार के पास छः महीनों, छः महीनों तक सुरक्षित रखा जा सकता है। इसके बाद ये डेटा डिलीट कर दिया जाता है।
अगला प्रश्न है, रक्षा क्षेत्र में एफडीआई को उनपचास प्रतिशत को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया गया है? तो चौहत्तर प्रतिशत कर दिया गया है। एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। वर्तमान में जो रक्षा मंत्री है वो राजनाथ सिंह है। अगला प्रश्न, हाल ही में विक्टोरिया फॉल्स को फिर से खोला गया है, ये किस नदी पर बना हुआ है? तो विक्टोरिया फॉल्स जम्बेजी नदी पर बना हुआ है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जो कि जाम्बिया देश में है। जाम्बिया की राजधानी लुसाका है और वहाँ की जो राष्ट्रपति है वह एडगर लुंगू है। अगला प्रश्न, नेशनल टेस्ट अभ्यास मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा नेशनल टेस्ट अभ्यास नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। ये एप्लीकेशन जेईई मेंस, नेट आदि जैसी परीक्षाओं के उम्मीदवारों को मॉक टेस्ट करने में मदद करेगी। ये एप्लीकेशन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा स्वचालित संचालित है, इसलिए छात्रों को टेस्ट पूरा करने के बाद तुरंत ही रिजल्ट भी मिल जाएगा। इस ऐप का मुख्य उद्देश्य लॉकडाउन के कारण बंद पड़े शिक्षण संस्थाओं के दौरान छात्रों की मदद करना है। वर्तमान में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक है। आज का अंतिम प्रश्न, किसने यात्रियों के लिए आरोग्य सेतु ऐप रखना अनिवार्य कर दिया है? तो भारतीय रेलवे ने आरोग्य सेतु ऐप रखना अनिवार्य कर दिया है। भारतीय रेलवे ने यात्रियों को ट्रेन में यात्रा करने के लिए आरोग्य सेतु ऐप रखना अनिवार्य कर दिया है। रेलवे के अनुसार अब यात्रियों के लिए यात्रा शुरू करने से पहले अपने मोबाइल फ़ोन में आरोग्य सेतु ऐप को डाउनलोड करना अनिवार्य हो गया है। वर्तमान में जो रेल मंत्री है वह पीयूष गोयल है। तो साथियों, ये थे आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर और उससे जुड़े हुए प्रश्नोत्तर। उम्मीद करता हूँ साथियों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलती रहे। धन्यवाद।